नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। ये साल जब से शुरू हुआ है बाजार तो आपके लिए ऊपर जा रहा है, लेकिन स्टॉक लेवल पे ऊपर नीचे हो रहा है। ऐसे में मैं आप सभी के साथ Stocks नहीं सेक्टर डिस्कस करना चाहूंगा। तीन सेक्टर, तीन सेक्टर जो तेजी में हैं, तेजी में आ रहे हैं और तेजी में चलेंगे। वो तीन सेक्टर से कौन से स्टॉक हैं जो आपको पकड़ने चाहिए, कहां पे पैसा बन सकता है और क्यों बनेगा, ये सारी चीजें मैं इस वीडियो में आप सभी के साथ कवर करने वाला हूं। सबसे पहले ऐसे सेक्टर के बारे में बात करना चाहूंगा जो इस समय सबसे नेसेसरी हो गया है, इंसान के लिए नहीं कंट्री के लिए। और जो हमारे रेगुलर व्यूअर हैं उन्हें पता होगा। रेगुलर व्यूअर से एक मेरे पास कमेंट आया आज, बहुत ही प्यारा है, मेरी टाटा पावर वाली वीडियो पे, जो बहुत पुराने हमारे आई थिंक व्यूअर हैं, क्योंकि <clears throat> जब ये स्टॉक 195 200 ट्रेड करता था तो मैंने वो लाइन यूज़ करी थी जो उन्होंने कमेंट में लिखी है। मैं, उन्होंने, मैंने क्लियरली आपके साथ एक समय पे बोला था कि 200 के नीचे तेरा, 200 के ऊपर मेरा, ये टाटा पावर के लिए मैं वर्ड यूज़ करता था। और मैं क्लियर बोलता था कि जैसे ही 200 के ऊपर निकले आप ले लो, आपका इस बीच में कुछ नहीं जाएगा, केवल ब्रोकरेज कटेगा। ट्रस्ट मी, ज़्यादा से ज़्यादा एक बार कटेगा, दो बार कटेगा और मैक्सिमम तीन बार। लेकिन अगर आप ये स्ट्रेटेजी फॉलो करते हैं तो ये स्टॉक आपके लिए बहुत बड़ा पैसा बना के देगा। और 200 के नीचे वो स्टॉक दो बार निकला बस ऊपर जाके, ऐसा नहीं है। अब देखो 200 के नीचे 199 हो जाता है, वहां पे आपने बेच दिया, फिर वो एक सौ तिरासी पिचासी तक गया था, वापस 205 के ऊपर जब निकला था तो हमने लॉन्ग करा दिया था। तो उनका ये कमेंट आया है तो मेरे को बहुत अच्छा लगा कि आप हमारे साथ तब से जुड़े हुए हो और आज तक हो, तो सबसे पहले तो मैं आपका दिल से शुक्रिया करना चाहूंगा। अब मैं आगे बढ़ता हूं आप सभी के साथ। तो जो सेक्टर है जिसकी इस समय इंसान को नहीं, कंपनी को नहीं, देश को जरूरत है, वो है डिफेंस सेक्टर। आप सभी देख रहे हो कभी कोई कंट्री युद्ध कर रही है, कभी कोई, और ये सारा मामला चलता ही जा रहा है। हर कंट्री अपने आप को मजबूत बनाने में लगी हुई है। ये आप स्टॉक भूल जाओ थोड़ी देर के लिए, आप कंपनियां भूल जाओ, आप ग्लोबल लेवल पे समझो, हर कंट्री क्या चाहती है कि हम स्ट्रांग हो। और हर कंट्री ये डिफेंस के इक्विपमेंट नहीं बनाती है, हर कंट्री के पास उतनी क्षमता नहीं है बनाने की, उतनी कैपेसिटी नहीं है, कैपेबल नहीं है वो उतने। और हम ज़्यादातर लोग जो है, ज़्यादातर कंट्री जो है इसराइल, रशिया, इन सब पे डिपेंडेंट हैं इक्विपमेंट के लिए डिफेंस से रिलेटेड, क्योंकि इनका दबदबा था, नाम था, हवा था। लेकिन अभी जब इनके ऊपर ही अटैक हुआ ना तो कुछ चीज़ें सामने आ गई। तो बाकी की कंट्रीज ने क्या कहा, फॉर एग्जाम्पल कोई कंट्री इसराइल से सामान ले रही है तो वो क्या करिए, इसराइल प्लस वन, यानी कि इसराइल तो ठीक है लेकिन हमें एक देश और चाहिए जो हमें ये प्रोडक्ट पहुंचा सके, क्योंकि इसराइल के प्रोडक्ट पे हमें थोड़ा शक हो रहा है। तो उन्होंने ये ढूंढना शुरू करा और इस बीच में भारत उभर के आ गया है। अब भारत ने क्या करा, पहले तो अपनी, अपने लेवल पे अपनी जरूरतों को पूरा किया और अब एक्सपोर्ट के लिए तैयार हो रहा है। अभी आपके लिए मैंने दो वीडियोस भी कवर करी थी, H L, B D L और बी ई एल की, जहां इजिप्ट और फिलीपींस से ऑर्डर मिल रहा है बी डी एल और एच एल को। तो ये छोटी बात नहीं है भाई, बहुत बड़े लेवल पे खेल चल रहा है यहाँ पे। और जो चीज हम बत्तीस बत्तीस हजार करोड़ की ले रहे थे, आज वो हम अपने लिए इक्कीस हजार करोड़ में तैयार कर रहे हैं। इससे ज्यादा क्या चाहिए? जो सरकार दूसरे देशों से बत्तीस हजार करोड़ में उठा रही है, आज वो एडवांस लेवल पे इक्कीस हजार करोड़ में। और सबसे बड़ी बात पता है क्या है? बत्तीस हजार करोड़ 2019 के और इक्कीस हजार करोड़ 2024 के, समझ रहे हो? पहले पैसे की वैल्यू ज्यादा थी, आज पैसे, पहले का एक रुपये और आज का एक रुपये फर्क है ना, तो उस समय हमने ज्यादा पे करा और आज जब आगे आ गए तो हम कम पे कर रहे हैं उसी सेम प्रोडक्ट के लिए, क्योंकि हम अपने देश में बना रहे हैं। तो ये सारी चीजें पॉजिटिव है। तो पहला सेक्टर है डिफेंस सेक्टर। अब डिफेंस में क्या, वही है तीन घिसी पिटी कंपनियां। घिसी पिटी इनका मीन रेगुलर कंपनियां, बाकी बहुत बड़ा डिफेंस है। अब रेगुलर क्या है, एच एल है, बी एल है, बी डी एल है, बट क्योंकि अभी वैल्यूएशन थोड़े ऊपर आए हैं, ऑर्डर्स की कमी नहीं है, तो ये रडार पे रखो बाय ऑन डिप्स के लिए। दूसरा सेक्टर केमिकल, जो चिल्ला चिल्ला के 2024 जनवरी से कह रहा हूं कि chemical textile IT sector of the year हो सकता है। केमिकल चल रहा है, आईटी ऊपर जाके वापस नीचे आ गया है और टेक्सटाइल में भी मूव नहीं आया है। तो नहीं आया, नहीं आया भैया, अपन इतने भगवान तो है नहीं कि सभी प्रिडिक्ट कर जाए, ठीक है। तो अपन तो सिर्फ मार्केट को फॉलो कर सकते हैं, बाकी तो बाजार है जो कर देगा कर देगा। अब भी आप केमिकल की बात करो तो आप देखो दीपक नाइट्राइट कहाँ आ गया, आप एस आर एफ देखो कहाँ चला गया, आप आरती इंडस्ट्रीज देखो। मैं अभी भी कह रहा हूं कि यहां से भी बड़ा स्कोप है इनमें। क्यों है? क्योंकि बहुत दम रखते हैं Stocks, और केमिकल में रिबाउंड आएगा ना तो भाई साहब बहुत बड़ा पैसा बनता है, क्योंकि केमिकल क्षेत्र पैसा बनाने के लिए बहुत बड़ा बनाता है। तो एक ये है, जब भी गिरे तो आप इनको भी ध्यान दीजिए और रिजल्ट अच्छे आए तो और मजा आएगा। और तीसरी थीम मेरे को इस समय दिखने लगी है बैंकिंग फाइनेंशियल। क्वार्टर फोर के नंबर ज्यादातर बैंकों के फाइनेंशियल कंपनीज के अच्छे आ रहे हैं और रेट कट की उम्मीद सितंबर से आ गई है। तो हाउसिंग लोन हो गया, लोन वाली कंपनियों को पकड़ो। वैसे तो सभी लोन करते हैं, बट ये जो लोन करते हैं जिसकी डिमांड बढ़ सकती है तुरंत, उनको पकड़ो। तो मेरे को लगता है ये बढ़िया करेंगे। व्हीकल्स लोन जो करते हैं इनको पकड़ो, ये अच्छा कर सकते हैं आने वाले समय में। तो ये कुछ Stocks थे, सेक्टर्स थे जो मैंने आपके साथ डिस्कस करे। बाकी और डिटेल में चीजें जैसे जैसे सामने आएंगी आपके साथ डिस्कस करूंगा। चैनल के साथ बने रहिएगा। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.